हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? फेस्टिवल सीजन शुरू हो चुका है तो अब हमारे सारे फेस्टिवल आएंगे और फेस्टिवल हो और मिठाइयाँ ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ रक्षाबंधन के लिए स्पेशल मिनी रसगुल्ले की रेसिपी। तो आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी मिनी रसगुल्ले। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले आधा किलो दूध ले लिया है। आधा किलो दूध में हमारे आधा किलो रसगुल्ले बनेंगे। अब मैंने इसे एक भगोने में चढ़ा लिया है। पहले सबसे पहले हम दूध को अच्छे से गर्म करेंगे। जब तक हमारा दूध गर्म हो रहा है तब तक मैं फिटकरी पानी में थोड़ी सी घोल लेती हूँ। इसका छेना बनाना है हमें दूध का, तो उसके लिए अभी देखिए दूध पर उबाल बंद आ गया है, तो मैं गैस बंद कर दूँगी अब अपनी। और अब इसमें फिटकरी का, जब ये थोड़ा सा हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद इसमें फिटकरी का पानी ऐड कर देंगे। अब ये देखिए मैंने फिटकरी का पानी ऐड कर दिया है और अब इसको हम धीरे धीरे चम्मच से इस तरीके से चलाएंगे। जैसे जैसे हम चम्मच चलाएंगे वैसे वैसे हमारा दूध और पानी अलग हो जाएंगे और हमारा छेना तैयार हो जाएगा। ये देखिए ये हो गया हमारा छेना तैयार। तो अब हम इसको एक छन्नी में कपड़ा रख के उसमें निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा छेना बनाया हमारा। ये देखिए मैंने सूती कपड़ा ले लिया है एक, और इसमें इसे मैंने छन्नी में रख लिया है। तो इसमें अब मैं ये छेना निकाल लूँगी और इसे कपड़े में इस तरीके से हाथ से प्रेस करते हुए हल्का हल्का इसका पानी हम निकाल देंगे। बस हाथ से प्रेस करके ही इसका पानी निकालना है, इसे कहीं दबाकर नहीं रखना है। और उसके बाद इसको इस तरीके से हाथ से मसलते हुए जब तक इसका बिल्कुल एक बारीक पेस्ट तैयार ना हो जाए तब तक आपको इस तरीके से हथेलियों से मसलना है इसको। ये देखिए इसमें दाने दाने रहते हैं, तो वो दाने जब तक मिक्स ना हो जाए अच्छे तरीके से तब तक आपको ये मसलना है। इससे घी की तरह चिकनाई निकलने लगेगी। जब आपके हाथ चिकने होने लगे तो समझ जाइए पेस्ट अब तैयार है। अब ये मेरा पेस्ट तैयार है। अब मैं इसमें बैकिंग पाउडर डाल दूँ थोड़ा सा। बैकिंग पाउडर डालने के बाद थोड़ा सा उसमें एक चम्मच पानी डाल दिया। उसे अच्छे से मिक्स करके मैंने पेस्ट में मिक्स कर दिया है। और अब मैंने पेस्ट में डाली है डेढ़ चम्मच अरारोट और थोड़ी सी सूजी। सूजी इसलिए डालते हैं जिससे कि जो इसमें एक्स्ट्रा पानी होगा सूजी उसको सोख लेगी। और ये हमारे पेस्ट बिल्कुल तैयार है। तो अब इसके छोटे-छोटे इस तरीके से चम्मच की हेल्प से करते हुए फिर हाथ से हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे। पहले सारी बॉल्स बना लेंगे इस तरीके से। पहले छोटी-छोटी लोइयां तोड़ के रख लेंगे, उसके बाद बॉल्स बनाएंगे जिस क्योंकि एक सार बना बन जाएंगे इस तरीके से। अब ये देखिए बॉल बन गई है। देखिए कितनी हाथ पे चिकनाई आ गई है हमारे मेरे पे। तो ये इससे अच्छे से घी भी छोड़ दिया है। अब ये देखिए ये आधा किलो दूध में मेरे इतने रसगुल्ले बन रहे हैं। अब इस रसगुल्लों को पकाने के लिए हम चाशनी तैयार करेंगे। चाशनी के लिए मैं एक भगोने में एक कटोरी चीनी डाल रही हूँ। ये देखिए एक कटोरी चीनी है उसमें। अब इस एक कटोरी चीनी में हम आधा कटोरी पानी डालेंगे। आधा कटोरी पानी डालने के बाद चीनी को मेल्ट होने तक वेट करेंगे।
देखिए चीनी हमारी मेल्ट हो गई है, लेकिन इसका कलर अभी हल्का पीला है, तो हम इसकी सफाई करने के लिए दूध लेंगे थोड़ा कच्चा। कच्चे दूध में थोड़ा पानी मिलाइए, उसके बाद धीरे धीरे इस तरीके से दो दो चार चार बूंद डाल के चलाते रहिए और हमारी चीनी में जितनी भी गंदगी है वो सब दूध के ऊपर इकट्ठी हो जाएगी और चाशनी हमारे बिल्कुल एकदम निखर के सफ़ेद हो जाएगी। अब ये देखिए कितनी गंदगी आ, आ गई है ना। अब इसको निकाल देंगे। ये देखिए ये अब हमारी चाशनी वाइट हो गई है, तो अब ये तैयार है। अब इसमें हम अपने रसगुल्ले छोड़ देंगे। अब ये देखिए मैंने इसमें ये बॉल्स छोड़ दी हैं इस तरीके से। ये देखिए सारी बॉल्स छोड़ दी हैं। तो अब इसको हम भगोने को बंद कर देंगे। बंद इसलिए करते हैं क्योंकि ये हमारे रसगुल्ले डूबे रहने चाहिए, तो बंद करेंगे तो उबाल आकर ये बंद हो, होने में ये अच्छे से डूबे रहेंगे। और पा, हर पाँच मिनट के बाद आपको ये प्रोसेस करना है कि प्लेट उतार कर और एक चमचे में पानी लेना है, धीरे धीरे उस पर डालना है। पानी इसलिए डालते हैं क्योंकि हमारी चाशनी पकने के साथ साथ गाढ़ी होती रहती है। ये प्रोसेस आपको चार से पाँच बार करना है हर पाँच मिनट के बाद। इन्हें पकने में टाइम तो लगता है, लेकिन ये बिल्कुल मार्केट जैसे बनते हैं। देखिए हम हलवाइयों की तरह इसमें कोई भी रीठे का पानी या कोई भी नुकसान वाली चीज़ यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो इसलिए हम ढककर बना रहे हैं। अगर घर पर चीज़ बना रहे हैं तो बिल्कुल नेचुरल तरीके से ही बनानी चाहिए, तभी तो हेल्थ के पर्पज़ से परफेक्ट होती है ना। तो इसलिए ये देखिए जब ये ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे, इनका कलर इस तरीके का हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि हमारे रसगुल्ले अब तैयार हैं। तो ये मेरे रसगुल्ले पक चुके हैं, तैयार हैं। ये देखिए मैंने बाउल में निकाल भी लिए हैं। ये देखिए मेरी रक्षाबंधन की मिठाई तैयार है। आप सभी भी ट्राई कीजिए और आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा।